हाई दोस्तो मैं अमित आज के वीडियो में मैं आपको एक कस्टम स्क्रीणर बनाना सिखाऊंगा और उसका फूल सोर्स कोड है पाइन स्क्रीप्ट का वह भी जो मैं आपको एक डिस्क्रीप्शन लिंक पे दे दूँगा सो बेसिकली हम लोग जो है एक स्क्रीणर बनाएंगे पाइन स्क्रीप्ट पे कस्टम कोडिंग करके मैं अर्ड़ी जो है कोड करके रखा है कोड का जो आपका जो कोड का सोर्स कोड है जो यह स्क्रीणर का सोर्स कोड है वह मैं आपके लिए जो है मेरे वेबसाइट पे अपलो Language रोजिक क्या है, पहले वह मैं आप लोगों को समझाना चाहता हूं यहां पE देखी हमें अपनेецी स्क्रिनर के आ गया, कि हमें यहां पे एंट्रा मिलें इसको मैं सब्सक्राइब कर लेता हूं इसको मैं minimize कर लेता हूँ यहाँ पे हमें एक buy signal generated हुआ और हमें इस screener पे यह generated होके आ गिया हमारा strategy हम यहाँ पे एक-एक individual stock को select करकर देखना time consuming होगा अगर हम लोग अपने strategy को एक screener के दिवाड़ा बना ले तो वह screener आटोमेटिकली उस stocks को scan करते रहेगा और हमें इसका results हमें अपने computer screen पे आ जाएंगे यहाँ पे मैंने ऐसी screener बनाया है इसमें एक limitations है लिमिटेशन नहीं है कि हभी हाल फिला अभी हम लोग trading view platform में सिफ 40 symbols को ही add करके screener बना सकते हैं आप मुल्टिबल स्कीनर बनाई है अपने मुल्टिबल स्टॉक के साथ आप एजली लाज अमाउंट ऑफ स्कीनर के छूँ ट्रैक कर पाऊगे और यहाँ पे बाइस सिगनल का जो भी आपको सिगनल जिनरेट हो आप उस पे ट्रेड अपना दे सकते हो ाप इस चैनल प्रेड नए हो तो अपने में आपना ऐस कर देता हूं मैं अमित आज है वीडियो सिरीस जैरीज बनाताँ हूँ वह रहता है पाइन स्क्रिप्रिप्ट के रिगर्डिंग, पाइन स्क्रिप्ट के इंडिकेटर्स है a screenERS है उसी के regarding जो हे videos मेरे सारे बनते हैं और आप जो है इससे सीख सकते हो coding वगेरा आप जो है logic define करो और आप को उसी logic के œपर जो है screener आपको stock जो है short list test करके आपके trading view के account पे जो है वो display करते गा easy है simple to use है आप अगर मेरे अगर वह आप देखते हो तो आप भी जो है पाइन स्क्रिप के बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज इजली गेन कर सकते हो मैं टिपिकली वीडियो को ज्यादा लंबा नहीं करता मैं सिंप्लिफाइड करके वीडियो को जो है टेन मिनिस ता गरता हूं क्योंकि मुझे भी पता है आज लोग आजकल जो लोग है इंटर्टेइन वीडियो देखना ज्यादा पसंद करते हैं और वीडियो अगर लंबा हो जाए तो बहुत जो है स्किप कर देते हैं इसलिए मैं कोसिस करता हूं मेरा टूटोरियल जो मैं बनाता हूं वह टूडी पॉ जो है आप कॉपी पेस करके एक टू चार्ट पर कीजिएगा और मेरा जो लॉजिक है वह बैसिकली आपके पास आ जाएगा लेकिन आप अगर खुद का लॉजिक बनाना चाहते हो तो आपको जो है थोड़ा बहुत एडिटिंग करना होगा और एडिटिंग करने के बार यहां पर मैंने इंपूट्स लिए हैं 50 EA में 5 EA में 50 SME और इसे जब क्रोस ओवर करता है इसका लोजिक में ने लिया है देखें यहां पर सिम्बल में जो है आप जिस सिम्बल को एड़ करना चाहते हो ना वह सिम्बल को यहां पर आट करना है तभी आपका वह लॉजिक इस स्ट्राइब नाम कस्ट्म फ़ंक्शन में यहां पर राइट किया है और यहां पर यह डिस्प्ले होता है प्राइस और क्रोस-ओवर का सिगनल है वह यहाँ पर डिस्पले होता है यहाँ पर रौंडिंग फंक्शन मैंने फंक्शन उर्टय किया है यहाँ पर देखे हैं मैंने time frame जो से लिपएंट है वह time frame यहाँ पर select किया हुआ है source code level यहाँ पर logic दिया हुआ है टीक है यहां पर पर जो प्रिंट होता है वह प्रिंट जो है यहां पर दिया हुआ है đã scan ठीक है colors मैंने किया है daxwar right यहां पर लेवेल का logic दिया हुआ है अब प्लोट का फंक्शन जो है मैंने दिया हुआ इसमें कर सकते हो इस अपने अपने strategy के ऊपर 攻ag2 यह कोड लगां आप काम नज़र अपना स्ट्रेंट कर स्टेनिक इस एकको प्रेडिग व्याओं पर ला जिए गा ilach स्क्रीन टाइम कम होगा आपको जो है इच एन एवरी स्टॉक को मोनिडर करने के जब्रत नहीं है जब भी सिग्नल जेनरेड हो स्क्रीनर पर आ जाएगा आप यहां से देखके इजली एक्जेक्यूट भी कर पाऊगे आसा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और मेरा जो यह काम है वो भी जो है आप लाइक कर रहे हो अगर ऐसा है तो मुझे शो करना मत भूलिए प्लीज वीडियो को जो है लाइक कीजे चैनल को सस्क्राइब कीजे और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स पर कमेंट कीजे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद